नमस्कार बहुत बहुत स्वागत आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूस 18 राजस्थान की खास पेशकश स्पेशल रिपोर्ट आप सब के साथ मैं हूँ प्रियंका राए वाइनाड में राहूल गांधी त्रिकोनिय मुकाबले में घिरे हैं शायद इसलिए अमेठी से राहूल गांधी को चुनाव लड़ाने की मांग जोर पकड़ रही है वहीं कॉंग्रेस का इधड़ा राइबरेली से प्रियंका गांधी को चुनावी मैदान में उतारने की मांग करवा रहा है सवाल है कि आखिर गांधी परिवार अपने गड़ को बचाने के लिए इतने कश्मशक क्यों कर रहा है उसी पर देखे हमारी एक खास रिपोर्ट मेरी माँ का मंगल सूतर इस देश को कुर्बान हुआ है अमेच्छी के दंगल में उत्रेंगे राहुल खान्धी राय बरेली में प्रियांका गांधी की दाफे थारी चौबीस में गड़ बचा पाएगा गांधी परिवार राहुल प्रियांका पर अभी भी सस्पेंस क्यों दो चरण के चुनाओं के बाद उत्तर प्रदेश की 16 सीटों पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस ने अब तक अमेठी और राय बरेली के उम्मिदवारों के नाम तै नहीं किये है लेकिन गांधी परिवार का गढ़ कहीं जाने वाले इन सीटों पर राहुल और प्रियांका गांधी की दाविदारी की सोरदार मांग की जा रही है कॉंग्रेस कार्य करताओं की मांग है कि गांधी परिवार के सदस से अपने कड़ को बरकरार रखें कॉंग्रेस में मन्थन का दौर जारी है नामांकन की तारीख तीन मई जैसे जैसे करीब आ रही है अमेठी राय बरेली बरबना सस्पेंस बढ़ता जा रहा है हलाकि राहुल गांधी ने केंद्रिय चुनाव समीती के फैसले को मानने का एलान पहले ही कर रखा है तब फिर इतनी देर क्यों लग रही है अमेठी से राहुल गांधी की उम्मितवारी का अनुमान इस्पृति इरानी भी लगा रही है इसकी वज़ा बताते हुए इस्पृति इरानी ने जो कह वो कम चौकाने वाला नहीं है विश्टों की दुआई इतनी दी फिर वायनाड चले रहे वायनाड जाकर जब मनामांकन पत्र भरा तो भोशित कर दिया कि अब वायनाड ही उनका परिवार है अमने का वावा भाया लोगों को रंग बदलते देखे थे परिवार बदलते पहली बार नी ठाई कि अरे औरध मी जब यहां करती है सचुराल जाती है तो जीवन भर माईके का संवान रखती है भाईया लेकिन ये तो अधूधी ना रिष्टों का सम्मान रखा ना लापता सांसत को जेलियां उत्रे सार उसका सम्मान रखा वाइनाट में वोटिंग के बाद अटकले थी कि ये सीट राहुल गांधी के लिए आसान नहीं है क्योंकि बीजेपी ने केरल के प्रदेश अध्यक्ष केस सुरेंद्रन को राहुल गांधी के खिलाफ वाइनाट में हुता रहा है इंडिया गडबंधन बनने के बावजूद राहुल गांधी के खिलाफ लेफ्ट ने एनी राजा को केंडिडेट बनाया है वायनाट में राहुल गांधी त्रीकोडिय मुकाबले में गिरे हैं लेफ्ट कैंडिडेट के मैदान में आने से वायनाट का समीकर अण पूरी तरह से बदल जुका है वायनाट लोग सभा सीट में शामिल तीन विदान सभा क्षेत्र मलबपुरम जिले के हैं जहां मुस्लिम अलब संख्यक आबादी जादा है मलबपुरम में 70% मुस्लिम आबादी है ओजी कोड जिले की एक विदान सभा सीट वायनाट में आती है जहां 56% हिंदू और 49% मुसल्मान वोटर हैं इस तरह से देखें तो वायनाट जिले से बाहर की चार विदान सभा सीटों पर मुस्लिम आबादी ही जीत हार में एहम भूमिका निभाएगी इस लोग सभा सीट पर अलब संख्यक आबादी का असर साफ देखा जा सकता है क्योंकि वायनाट में मुसलिम आबादी 45.5% ईसाई 12.5% इस तरह से अलब संख्यक आबादी मिलकर 58% हो जाती है वायनाट सीट पर हिंदू आबादी 41.5% है वायनाट में हिंदू वोट का ध्रुवे करन बीजेपी की राह आसान बना देगा साथ ही कॉंग्रेस के बेस वोटरों में लेफ्ट के गहरी सेंद लगाने की भी पूरी आशंगा है कॉंग्रेस और लेफ्ट की फाइट में बाजी बीजेपी के हाथ लग सकती है हना कि वायनाट में राहूल गांधी ने पिछले चुनाओं में रिकॉर्ड तोड जीत दर्श की थी 19 के चुनाओं में राहूल गांधी ने वायनाट सीट 4,31,000 वोटों से जीती जो पूरे केरल में 2019 के लोग सभा चुनाओं में सबसे अधिक अंतर है राहूल गांधी को 7,6,366 वोट मिले जबकि LDF उमिद्वार पीपी सुनीर को 2,74,597 वोट मिले BJP के नेत्रित वाले NDA के BDJS नेता तुशार विलापली को मैदान में उतारा था जिन्होंने 78,800 वोट हासिल किये थे जो कुल वोटों का लगभग 7.25 प्रतिशत था कोई आरोप जो लगाएं वो उसको प्रूब नहीं कर पाएं और वो हमेशा मैंने उनको चैलेंज भी कि आपने सोशल मीडिया के द्वारा मैंने बोला कि अगर कुछ भी गलत होता है अगर में किसी रख्ती से मिलता हूं तो वह आरोप को प्रूब करें नहीं तो मनलब वह बिल्कुल बेबुनियाद ऐसे इल्जाम ना लगाएं साले सहाप को माँ हैं लुका है जीजा हो यह साले हैं अमेटी में हर वोतर है मोडी का मतवाला वहय भूल जाह की जीजी आएंगे तो पीसे अगड़ीः को पहें तो पहिएं लेकंगी जीजा जी आएएंगे तो बाग कर चुपा लेना जीजा है वाइनाट में राहूल गांधी का भविश्य सुनेश्चित है या नहीं, ये तो चार जून को पता लगेगा, लेकिन अमेठी में उनकी जगह रॉबर्ट वाडरा के चुनावी पोस्टर जरूर चमकाए गए हैं। अमेठी और गौरी गंज में कॉंग्रेस का र्याले समेत अन्य जगहों पर रॉबर्ट वाडरा को चुनाव लड़वाने की मांग को लेकर पोस्टर लगाए गए हैं। रॉबर्ट वाडरा भी चुनावी धंगल में किस्मत आजमाने का इशारा अप पहले ही कर चुके हैं। अमेठी में लोग सभा चुनाओ के पांचमें चरण के तहट 20 मई को वोटिंग होगी। स्मृती इरानी धूम धाम से अपने नामानकन की तैयार हुआ लगी हैं। वहीं कॉंग्रेस की तरफ से सस्पेंस खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। राय वरेली सीट पर भी कॉंग्रेस दोविधा में देख रही हैं। प्रियंका गांधी के चुनाओ लड़ने की डिमांड है। मगर कॉंग्रेस पत्ते खोलने के लिए तैयार नहीं है। जबकि बीजेपी इसी इंतजार में है कि कॉंग्रेस उम्मिद्वार के नाम का एलान हो। और वो राय बरेली सीट पर तुरुक का पत्ता चले। राय बरेली के लिए बीजेपी ने बड़ी रणनीती तैयार की है। बीजेपी राय बरेली से कॉंग्रेस उम्मिद्वार के घोशने का अंतजार कर रही है। कॉंग्रेस के बाद ही बीजे की यहां अपना प्रत्याशी घोशित करेगी राय बरेली सीट कॉंग्रेस का मजबूत गड़ रही है सूनिया गांधी यहां से लगातार चार बार संसत रही है मगर इस बाद उन्होंने लोग सभा की बजाएर राजे सभा की राचुल ने जिसके बाद राय बरेली सीट पर भी कॉंग्रेस की पकड़ धीली बढ़ती जा रही है इसके पीछे बीस्पी का चला दाओं भी माना जा रहा है राय बरेली सीट से बीस्पी ने ठाकुर परसाद यादो को प्रत्याशी बना कर कॉंग्रेस की टेंशन बढ़ा दिये बीस्पी के यादो गाओं की काड़ तलाशनी के लिए भी कॉंग्रेस में मन्थन चल रहा है अना कि वक्त बेहत कम बचा है राय बरेली और अमेठी के सस्पन से कॉंग्रेस को परदा उठाना ही होगा तो इसराइल और हमास का युद्ध दिनो दिन और भीशन होता चला जा रहा है रफाह कैम से इसराइली हमले की जो तस्वीरे सामने आ रही है वो बेहत चौकाने वाली है एम वक्त पर नेतन्याहू किसी की नहीं सुन रहे है यहां तक कि अमेरिका की भी नहीं नेतन्याहू ने रफाह पर हमले रोकने के एवज में 33 बंदकों की रहाई मांग ली है हमास जब तक इन बंदकों को छोड़ नहीं देता गाजा और रफाह में तबाही का मन्जर दिखाई देने वाला है यह रिपोर्ट देखें भूने का उठता गुभार आस्मान के सफेद रंग पर काला कर रहा है पंब के धमाकों की गूंज गाजा के गली-गली में खून बहा रही है और इस बीच मदद के लिए आकाश से गिराए जा रहे भूखे पेटों के लिए भोचन गाजा में जिन्दगी और मौत दोनों का फासला मिट गया है इसरेल अपनी पूरी सामर्द के साथ गाजा को रौंद रहा है प्रचन्ड युद्ध के आगाज के बाद गाजा के निवासी सुकून का एक बल भी गिन गिन कर जी रहे है पता ने कब वम का बोला के रहे और जान चली चली गाजा की सबसे लेटिस्क रिपोर्ट आपको आगे दिखाएंगे उसके पहले एक चौका देने वाले रिपोर्ट जो बताती है कि घाजा की मिट्टी वारूद से नहा चुकी है तबाहिए किस लेबल पर और कितनी हुई है ये देखकर आप सन रह जाएंगे घाजा की बरबादी के इंसाइट स्टोरी जो पश्चिनी मीडिया की चप रही है वो दिखाने से पहले इस्रेल के प्रधानमंद्वी बेनमीन नेतन्याहू के लिए एक बोरी खबर आई है वो देख लेज़े बेनमीन नेतन्याहू को डर है कि ICC यानि इंटरनाशनल क्रिमिनल कोट उनके खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर सकता है ये कार्रेवाई घाजा में इस्रेली एक्शन के मामले में हो सकती है इसके लिए दक्शन अफ्रीका समेत अन्य देशों ने याचिका दाखिल की है इसके पहले ICC ने रूस के राश्रपती व्लादे मेर पुतिन के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी किया था पुतिन पर आरोप है कि वो योक्रेनी बच्चों को अवैर तरीके से घूस लेकर आए ICC के इस कदम की तुलना ट्वाइलिट पेपर से करते हुए घूसी अरिकारियों ने सेव बेकार बता दिया था और पुतिन ने योक्रेन पर हमलाब बंद करने की जग्या और बढ़ा दिया International Criminal Court की ताकत कितनी है क्या ICC पुतिन और नेतन्याहू जैसे नेताओं को गिरफतार कर सकता है इसकी डीटेल आपको आगे दिखाएंगे लेकिन उसके पहले नेतन्याहू के नए इरादे देख ली छे नेतन्याहू ने कहा है कि मेरे नेत्रिक्तों में इस्रेल अपनी आप मुरक्षा और अधिकार को कमजोर नहीं होने देगा International Criminal Court के किसी भी प्रयास को हम कभी सुईकार नहीं करेंगे मध्यपोरो एक मात्र लोगतंद्र और दुनिया के एक मात्रित यहूदी देश के सैने और अधिकारियों को गरबदार करने की धमकी अपमान जनक है हम इसके आगे नहीं जुकेंगे नरसंधार करने वाले आतंकवादियों के थलाफ हमारी लड़ाई जारी रहेगी हम अपनी रक्षा करना कभी बंद नहीं करेंगे Message loud and clear है इस्रेल हमास के अंतिमा आतंकवादी के खत्मे तक भी जुक बंद नहीं करने वाला है ICC के चेताउनी का असर उल्टा हुआ है कयास लगाय जा रहे है कि ICC के फैसले से होने वाले तबाव से ध्यान हटाने के लिए इस रेंग कोई बड़ी का रिवाई कर सकता है ये ध्यान देने वाली बात है कि कुछ दिनों पहले ही नितन्याहु ने ब्रेटन और शर्मनी के विडेश मंद्रियों से मुलाकात की तो इस मामले में मदद भी मादा प्रधान मंद्री बेनमीन नितन्याहु ने मोसाद हेटक्वाटर और दूसरी जुरक्षा एजिंसियों का दोरा भी किया है मोसाद के अधिकारियों से कहा है कि हमारे अस्तितोबर संकट है इसलिए मदद भेदों को भूलाना होगा मतलब इस्रेल ने गाजा को नस्तो नापूद करने के लिए एक और सीक्रेट प्लान की तयारी कर ली है रफा में लगातार इस्रेली हमले इसकी बांग दो इस्रेली प्रधानमंत्री बेनमीन नेतनियाहू पर इंटरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट का कोई असर नहीं है लेहाजा ये समझना बहुत जरूरी है कि क्या आइसी कोई ताकत नहीं है कि वो इस्रेल के खिलाफ कार्रिवाई कर सके इंटरनाशनल कोर्ट अंतराश्री अपराधियों के खलाफ मामला लेता है नीदरलैंड के हेग में इसका बेस है और कुल 123 देश इसके सदर से है 2002 में बना ये कोड वार क्राइम, मान्वियता परखत्र, नरसंधार और गंगे फसाद के अपराधियों पर कारिवाई की बात करता है लेकिन इसके पास कोई पुलिस फोर्स नहीं है यानि सदस्य देशों पर इसके फैसले को अमली जामा पहनाने की जिम्मदारी होती है ICC ने प्रक्रिया तो शुरू करती है लेकिन ये लगभग असंभव है कि इंटरनाशनल कोड नेतन्याहू पर हाथ डाल सके अपनी लगभग 24 साल के इतिहास में ऐसा कोई भी मामला नहीं जिसमें इसने किसी देश के नेता या ताकतवर शक्स के खिलाफ कार्रवाई की हो तो ICC भले ही फैसला सुना है उसे जमीन पर उतारनाम मुश्किल दिख रहा है नितन्याहू इस भीच फुल आक्शन में है और घाजा के खिलाफ जिस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं उसका नतीजा दिखाती एक रिपूर्ट सामने आई है इसरेल के घाजा में जारी हम्दों से किस तरह का नुपसान हुआ है इस पर संयुक्त राश्र के एक शीर्ष खनन अधिकारी में बड़ा दावा किया है रिपूर्ट में कहा गया है कि घाजा में जारी युद ने अब तक 37 मिलियन तन मलबा पैदा किया है इस मलबे में बड़ी संख्या में बिना फटे बंप शामिल है जिनको हटाने में करीब 14 साल का समय लग सकता है घाजा में प्रती वर्ब मीजर जमीन पर औसें 300 किलो मलबा है इस बुलिटिन में फिला इतना है खबरों का सिलसिला जा रही है आप देखते रहें न्यूज 18 राजस्थान नमस्कार